हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि कैसे हम HP LaserJet 1010 printer के ड्राइवर विंडोज़ 10 में इंस्टॉल कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं जो आपको प्रोसीजर दिखाऊंगा वो काफ़ी सिंपल है और आप भी उसको बड़े आराम से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ा सा लॉजिक समझ लेते हैं यहाँ पे। उसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। तो मान लीजिए हमारे पास एक लैपटॉप या कंप्यूटर है, जैसे कि हमने यहाँ पे एक लैपटॉप लिया है और हमारे पास है एक प्रिंटर नॉर्मल सा। अब अगर आपको लगता है कि दोनों एक दूसरे से डायरेक्ट कम्युनिकेट करते हैं तो ऐसा नहीं है, आप बिल्कुल गलत हैं। असल में होता क्या है, लैपटॉप कम्युनिकेट करता है उसके ड्राइवर से और जो ड्राइवर है वो देन कम्युनिकेट करता है अपने प्रिंटर से। लेकिन इस केस में हमारा जो ड्राइवर है वो विंडोज़ 10 के लिए अवेलेबल ही नहीं है, वो विंडोज़ विस्टा 2000 और इनके लिए अवेलेबल है लेकिन विंडोज़ 10 के लिए नहीं है। इसलिए बीच में एक और चीज़ आ जाती है जिसको हम कहते हैं डॉट फोर एक्स फाइल। ये स्टिमुलेट कर देती है इस तरह से ड्राइवर को कि वो ओल्डर विंडोज़ में चल रहा है, यानी कि आप विंडोज़ 10 में ड्राइवर यूज़ कर सकते हैं लेकिन उससे एक जुगाड़ की तरह ही समझिए। तो हमारा जो लैपटॉप है वो कम्युनिकेट करेगा डॉट फोर एक्स फाइल से, वो देन कम्युनिकेट करेगी ड्राइवर से और लास्ट में आएगा आपका प्रिंटर। तो अब शुरू करते हैं प्रोसीजर। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे पास अभी प्रिंटर
सेट हुआ हुआ नहीं है। तो कंट्रोल पैनल में जाके मैं आपको यहाँ पे प्रिंटर वाले सेक्शन में दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे कोई भी hp का प्रिंटर आपको प्री डिफाइंड नहीं मिलेगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है।
मैं इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। और किसी भी ब्राउज़र में जाके पेस्ट कर लेता हूँ। तो ये Dubox की एक वेबसाइट खुल जाएगी। ये ऑथेंटिक वेबसाइट है, कोई फेक वेबसाइट नहीं है। और यहाँ पे आपको पहले पासवर्ड पूछा जाएगा। पासवर्ड मैंने सिर्फ स्पैमिंग से बचने के लिए लगा रखा है। आपको Dubox के साथ में पासवर्ड लिखा दिख जाएगा, लेकिन मैं आपको बता भी देता हूँ। पासवर्ड है एफ टी डब्ल्यू टी। आप ध्यान से देखें, आपको स्क्रीन पे ही F T W T Dubox के साथ में लिखा दिख जाएगा, लेकिन जब आप वहाँ जाएंगे तब आपको ये वहाँ पे शो नहीं होएगा। तो जब आप एफ टी डब्ल्यू टी लिख देंगे तो आप एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे अगर आप सामने देखें आपको लिखा दिख जाएगा HP LaserJet 1010 printer drivers. तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए एक बार।
अब देखिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, विंडोज़ 64 और विंडोज़ 32। आपको कौन सा लेना है या आपको कैसे चेक करना है वो हम देखते हैं। तो आप अपनी मेन स्क्रीन पे आ जाइए और दिस पीसी में राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करिए। सिस्टम टाइप के सामने आपको लिखा दिख जाएगा 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम। या तो आपका पीसी 32 बिट होगा या 64 बिट, बस यही दो अवेलेबल होते हैं। आज की डेट में जितने पीसी होते हैं वो 64 बिट होते हैं, पहले के टाइम पे 32 बिट भी अवेलेबल होते थे। तो हमें डाउनलोड करना है 64 बिट वाला। तो आप इस पर बस एक चेक कर दीजिए और डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। तो हम यहाँ पे लॉगिन नहीं है, पहले हमें लॉगिन होना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए आप फेसबुक, गूगल या एप्पल से लॉगिन हो सकते हैं। ट्रस्ट मी, इसमें आपको दो सेकंड से ज़्यादा का टाइम नहीं लगेगा। तो मैं गूगल से साइन इन हो जाता हूँ। बस आपको एक बार क्लिक करना है और बस आप लॉगिन हो गए हैं। इतना ही टाइम लगना था। दोबारा हम इस पर चेक करेंगे और डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे एक फ़ायदा आपको ये होएगा कि यहाँ पे किसी भी टाइप की आपको ऐड शो नहीं होएगी, जिससे बहुत ही डिस्ट्रैक्शन होती है। डाउनलोड होने के बाद हम उस फोल्डर में जाएंगे जहाँ पे डाउनलोड हुआ है। मैं इसका व्यू थोड़ा चेंज करता हूँ। तो ये जिप फाइल आपके पीसी में डाउनलोड हो जाएगी। आप इस पर राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here कर दीजिएगा। ये आपसे पासवर्ड पूछेगा तो पासवर्ड है एच एस टू। एक फोल्डर आपका बन के आ जाएगा, उसमें आप जाइए। इसका भी मैं व्यू चेंज करता हूँ। तो यहाँ पे आपको तीन फाइल दिखेंगी, डॉट फोर एक्स नाम से, दूसरी फाइल मिलेगी आपको जिसमें एक्चुअल ड्राइवर्स हैं, तीसरे मिलेगी HP यूनिवर्सल ड्राइवर्स। तो पहले आपको डॉट फोर एक्स वाली फाइल डाउनलोड करनी है। इसके लिए आप इस पर डबल क्लिक करिए। ये दो से तीन सेकंड चलेगी और अपने आप ही बंद हो जाएगी। बस इसका काम इतना ही था। अब हम चलते हैं दूसरी फाइल पे, जो कि है जिसमें एक्चुअल ड्राइवर है। इसको आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, इसमें कोई पासवर्ड नहीं है।
ये वाला फोल्डर अब आ गया है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने डॉट फोर एक्स वाली फ़ाइल को डबल क्लिक किया, उसके बाद हमने दूसरे नंबर की फ़ाइल को एक्सट्रैक्ट किया जिससे हमें ये फोल्डर मिल गया। अब हम इस फोल्डर को ऐसी जगह पेस्ट कर देंगे जहाँ पे हम ज़्यादा कुछ डिलीट नहीं करते। तो मेरे केस में जैसे मैं सी ड्राइव में जल्दी से कुछ छेड़ता नहीं हूँ तो फिर मैं इसको सी ड्राइव में पेस्ट कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पे पेस्ट हो चुका है, वापस चलते हैं वहीं पे। तो लास्ट स्टेप हमारा है, यहाँ पे आपको HP वाले लोगो पे क्लिक करना है दो बार और बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे कुछ नहीं छेड़ना और आपको अनजिप पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक कर दीजिए, ये विंडो आ जाएगी। तो अब पहले मैं दिखा देता हूँ आपको, मेरा प्रिंटर अभी कॉन्फ़िगर नहीं हुआ है। हालांकि मैंने प्रिंटर को ऑन कर दिया और उसकी वायर अटैच कर दिया यूएसबी केबल। ये अनस्पेसिफाइड में आ रहा है, हालांकि इसको प्रिंटर में आना चाहिए, तो वही हम अभी ठीक करने वाले हैं। तो यहाँ पे अब जो प्रोसेस है वो टोटली दो डिफरेंट टाइप्स में टूट जाता है। तो पहले हम पहले टाइप का प्रोसीजर समझेंगे, दूसरे वाला काफ़ी आसान है तो दूसरे वाला उसके बाद समझते हैं। पहले आप येस पे क्लिक करिए, फिर फर्स्ट नंबर पे ट्रेडिशनल मोड, नेक्स्ट, सबसे लास्ट वाला option use a local printer. यहाँ पे लोकल का मतलब वायर वाले से है। ड्रॉप डाउन मेन्यू में से डॉट फोर वाली फाइल को सिलेक्ट करिए। याद करिए हमने डॉट फोर एक्स नाम से एक फ़ाइल वहाँ पे डाउनलोड करी थी और इंस्टॉल करी थी। तो यहाँ पे हमें डॉट फोर के आगे जो भी नाम हो उससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें डॉट फोर वाला पोर्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे आपको साइड में प्रिंटर मॉडल दिखेंगे, आपको यहाँ पे नहीं जाना, आपको हैव डिस्क पे जाना है। तो हम हैव डिस्क पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको ब्राउज पे क्लिक करना है। अब आपको वहाँ जाना है जहाँ पे आपने वो फोल्डर को एक्सट्रैक्ट किया था, यानी कि कट करके पेस्ट किया था हमने सी ड्राइव में। यहाँ पे H P laser jet one zero one zero इसको खोलिए। यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही फाइल मिलेगी, उस पर डबल क्लिक करिए या फिर एक बार क्लिक करके ओके कर दीजिए। अब यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो पहला नंबर ये है H P laser jet one zero one zero. अब यहाँ पे अगर आपको नाम चेंज करना है उसका तो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट कर दीजिए।
अब अगर आप अपने प्रिंटर को शेयर करना चाहते हैं तो शेयर पे ही रहने दीजिए, अगर आप नहीं करना चाहते तो do not share this printer पे क्लिक कर दीजिए और नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है एक टेस्ट पेज प्रिंट करके चेक करने का, तो हम टेस्ट पेज प्रिंट करके देख लेते हैं। तो जो प्रिंट है वो आ चुका है और ये बिल्कुल सही प्रिंट है। फ़ोटो में हो सकता है आपको थोड़े वर्ड्स लाइट लग रहे हो, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट हैं। अब हम यहाँ से इसे क्लोज कर देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट या फिनिश। ये जो आपका कंट्रोल पैनल है ये अपने आप ओपन हो जाएगा और यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए आपका जो HP LaserJet one zero one zero है वो इस लिस्ट में आ चुका है और आप एम एस वर्ड या फिर किसी भी पी डी एफ फाइल को प्रिंट दे सकते हैं। दूसरे तरीके पे हम आते हैं, सेम आपको वैसे करना है, अनजिप पे क्लिक करना है, ओके करना है, येस पे क्लिक करना है, ट्रेडिशनल मोड येस, सबसे नीचे वाला ऑप्शन नेक्स्ट, डॉट फोर वाला पोर्ट नेक्स्ट। अब पहले वाला आपको सिलेक्ट करना है, जिसके आगे वर्जन लिखा है वो वाला आपको सिलेक्ट नहीं करना, नेक्स्ट कर देना है। नाम अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब do not share this printer पे ही रहने दीजिए और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। टेस्ट पेज में प्रिंट नहीं करके दिखा रहा। फिनिश पे क्लिक करा और देखिए अब ये यहाँ पे आ चुका है। तो बस यही था आज की वीडियो में, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, मन हो तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं।
लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, इस प्रिंटर में ड्राइवर जो है वो डुअल साइड प्रिंटिंग यानी जिसे डुप्लेक्स प्रिंटिंग कहते हैं, यानी पेपर के दोनों साइड में प्रिंट करना, उसको सपोर्ट नहीं करते हैं। तो अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर में एडोबी एक्रोबैट या फिर पीडीएफ एलिमेंट किसी से भी कमांड देंगे तो वो पूरी नहीं होएगी, क्योंकि ये प्रिंटर डुअल साइड प्रिंटिंग को सपोर्ट नहीं करता है। तो अगली वीडियो में हम ये देखेंगे और सीखेंगे कि इस प्रिंटर से डुअल साइड प्रिंटिंग कैसे करते हैं। तो मेक श्योर कि आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। हो सकता है ये वीडियो जैसे ख़त्म हो गई है तो तीन चार सेकंड बाद आपको उसका सजेशन भी आ जाए, तो आप उसको भी ज़रूर वॉच करिएगा। Thank you.